Pathaan की चर्चा हर तरफ हो रही है, जहां 4 साल बाद सिल्वर स्क्रीन पर वापसी करने के बाद किंग खान की फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई, तो वहीं कमाई के मामले में भी एक के बाद एक नए रिकॉर्ड बनाती दिख रही है। Pathaan का जादू लोगों पर ऐसा चला कि उतरने का नाम ही नहीं ले रहा। Shahrukh की फिल्म को रिलीज हुए 2 हफ्ते पूरे होने को हैं, लेकिन फिल्म की ताबड़तोड़ कमाई अभी भी जारी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक Pathaan ने सिर्फ 11 दिनों में 386.50 करोड़ का कलेक्शन किया, तो वहीं Dangal ने डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस पर 374.43 करोड़ की कमाई की थी। और इसके साथ ही अब जानते हैं कि कौन सी ऐसी फिल्में हैं जिन्होंने पहले ही दिन कमाई के रिकॉर्ड तोड़ दिए थे और की थी शानदार ओपनिंग। तो इसमें सबसे पहला नाम Pathaan का ही है। Pathaan ने पहले ही दिन 55 करोड़ रुपए कमाए। 5 फिल्मों में शामिल हो गई। फर्स्ट वीक की कमाई 318.50 करोड़ रही। बॉलीवुड के कई सारे रिकॉर्ड भी तोड़े। सबसे कम समय में 300 करोड़ का आंकड़ा भी पार किया। अभी भी जारी है Pathaan का थिएटर्स में ब्लॉकबस्टर रन। वहीं Pathaan की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 725 करोड़ के पार हो गई है। इसके बाद दूसरा नाम आता है KGF 2 का, जहां फर्स्ट वीक की कलेक्शन 268.63 करोड़ रही। पहले दिन की कमाई की बात करें तो पहले दिन की कमाई 53.95 करोड़ रही। 44 दिनों में वर्ल्ड वाइड 1232.39 करोड़ कमाए इस फिल्म ने। देश भर में इस फिल्म ने 5 भाषाओं में 862 करोड़ का शानदार बिजनेस किया। KGF 2 ने बाहुबली के भी रिकॉर्ड तोड़ दिए। फिल्म ने सबसे ज्यादा कमाई हिंदी वर्जन से की थी। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं कि इसमें अगला नंबर कौन सा आता है, तो इसमें अगला नाम है वॉर का। बॉलीवुड की टॉप अपकमिंग कलेक्शन वॉर के नाम थी। इसकी अपकमिंग कलेक्शन 53.35 करोड़ रही थी। ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की जोड़ी ने काफी धूम मचाई थी। टोटल कलेक्शन इसकी 475.5 करोड़ रही। अब अगला नंबर आता है बाहुबली 2 का। दरअसल 10 दिनों में ही फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा दी थी। 1000 करोड़ के क्लब में शामिल हो गई थी। पहले दिन की कलेक्शन की बात करें तो इसके पहले दिन की कलेक्शन थी 58 करोड़ और 3 हफ्तों में इसने कमाए 1500 करोड़।
अगला नंबर है सुल्तान का, जहां सुल्तान की पहले दिन की कमाई 36.54 करोड़ थी। 5 दिन में ये फिल्म 180 करोड़ का कारोबार कर चुकी थी। सुल्तान ने वर्ल्ड वाइड 627.82 करोड़ कमाए, तो वहीं भारत में इसकी कमाई 421.25 करोड़ रही। Bureau report, Punjab Kesari group.